गाइस इस वीडियो में जो तीन स्टॉक्स हम लोग डिसकस करने वाले हैं वो इस मंत के हमारे मंतली SIP लेवल के आसपास है तो ये वीडियो इंपोर्टेंट तो है ही लेकिन एक और अपडेट है कि आज के बाद हर दिन आपको इस चैनल पे वीडियो मिलेंगे ही मिलेंगे औ और अगर आप लोग वीडियो के कमेंट में क्वेशनम पूछते हो किसी स्टॉक के बारे में तो वीडियो उनके बारे में होंगे अदर्वाइस जो मेरे टागेट लेवल्स में आरहे हैं मैं उनको डिसकस करूंगा तो मेक descriptive अगर आपके कुछ कुछ चैन्चंथ हैं तो रिस्क लेना बनता है, कंपनी बहुत जादा फेमस है, डिविडेंट देने वाली कंपनी है, प्रोमोटर्स इसमें जो मैक्सिमम होल्ड कर सकते हैं, वो ही होल्ड कर रहे हैं, उसमें से इन्होंने गिरवी कुछ नहीं रखा, लोन बिल्कुल नहीं है इनके उपर, तो आया है इसके sales में और profits में इसकी वज़े से आपको ये मिल रहा है तो अगर आपके target में ये पहले से था तो आप इसको देख सकते हो अब देखे ये all time का chart है और इसमें क्या पता चल रहा है कि ये एक इसका resistance level था जो की आगे जाके एक support बना और उसी support को अब ये kind of break करता देख रहा है तो इसलिए last month में मैंने बोला था कि इसमें last month में हमारा monthly SIP level hit हुआ था और पहले भी यहाँ पे एक support हुआ था और एक पहले resistance हुआ था तो इसलिए जो लोग इसमें बहुत जादा bullish थे उन्होंने इसमें यहीं पे entry की जो की कोई गलत बात नहीं है अगर आप long term investor हो तो यहाँ पे entry की जा सकती थी मेरे हिसाब से लेकिन मैंने इसमें यहाँ पे entry नहीं की है मेरा जो target था वो around 360 से 370 के बीच का था इसमें first entry करने के लिए और अभी भी मेरा target जो है लगबग इसके बीच में ही कहीं पर पड़ेगा अगर मैं entry करूँगा तो मैं आपको tele Instagram पे और YouTube पे बता जरूर दूँगा लेकिन अभी के time पे भी मेरा target जो है वो यही है हां बहुत जादा इसमें entry नहीं करना है बहुत जादा heavy investment नहीं करूँगा मैं because इसके profits वगेरा जो है अभी थोड़े डामाडोल चल रहे हैं अगर revenue अच्छा होता और profits गिर रहे होते क्यों famous है because इसमें जो पैसा बना के दिया इस stock ने बहुत ही short time में लोगों को उसकी वज़ा से यह famous हो गया ओके dividend देख सकते हैं बहुत ही अच्छा इसमें dividend मिल रहा है promoters की holding अच्छी है और ROC और ROE देखे इससे आपको पता चल जाएगा कि इसने कितना return बना के दिया है ब बताईए जो बहुत अच्छा दिखाई दे रहा हो और उसमें बहुत पैसा बनाया जा सकता हो और मैंने काफी research करने के बाद उनको case solve का नाम बताया था जो कि आज भी उस comment में है और उस time में stock around 380-400 के आसवास में कहीं पे चल रहा था और funny यह है कि मैंने ही उसमें entry नहीं क तो मेरे साथ यह एक थोड़ा moment हो गया लेकिन adjust उसके बाद ही यह stock देखे किस तरह से भागा और अभी यह थोड़ा consolidation zone में चल रहा है गिरा नहीं है यह बहुत ही जादा positive बात है यह consolidate कर रहा है मतलब time ले रहा है दो तरह की fall होते है एक होता है इस तरह का fall और एक होता है consolidation जिसमें time बरबाद होता है तो यह जादा अच्छा होता है थोड़ा painful कम होता है तो वही इसमें चल रहा है अब इसकी वज़े से एक छोटी सी जो negative चीज़ इसमें है वो यह कि public के पास holding बहुत जादा है around 40% के आसपास holding सिर्फ public के पास है FIA DIA के पास बहुत कम है तो जो ब रहा है कोई major fall इसमें कभी हुआ नहीं है लेकिन अगर इसका PE ratio देखेंगे तो इसमें यह अपनी median के पास इसका PE और EPS continuously बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है तो अगर कोई बहुत जादा bullish है और PE ratio को बहुत जादा seriously लेता है तो इसके बारे में अभी सोच सकते हो DP wire के जैसा ही इसमें भी मेरा एक GTD का order लगा हुआ है around 950 के आसपास sorry एक 0 जादा हो गया 950 के आसपास मेरा इसमें GTD लगा हुआ है जो कि मैं थोड़ा बहुत उपर नीचे कर सकता हूँ मैं daily change करता हूँ situation wise लेकिन around 950 के आसपास वो रहता है अब इसका ये मतलब नहीं है क ये 950 से नीचे नहीं जाएगा जा सकता है इसलिए मैं 950 पे एक छोटा amount लगाँगा और अगर यहां से भी नीचे जाता है तो जो मैं next investment इसमें करूँगा या averaging करूँगा वो थोड़ी जादा amount से करूँगा इसमें मज़ा आ जाता अगर 750 के आसपास ये हमें मिल जाता ले इसको हम लोग discuss करेंगे 0.51 का debt to equity ratio है 1 से नीचे है तो ठीक है stock का PE अपने industry PE के आसपास ही चल रहा है तो ये तो हो गए basic fundamentals अब बात करते हैं इसके promoters holding की अब इसमें देखना थोड़ा साना जाधा खिचड़ी बनी हुई है तो हर point अलग-अलग आराम से समझना promoters के पास ज इसको ये थोड़ा थोड़ा क्या कर रहे है कम कर रहे है अब ये देखना है कि इसको कम कौन कर रहा है इसका जो major stock holder है वो अपना stake कम कर रहा है तो ये एक थोड़ी से negative चीज हुई अब दूसरी बात करते हैं public में आप देखेंगे तो public में stake कितना दिखा रहा था 55% और वो ह 37% अगर इसके detail में जाके हम लोग चेक करेंगे तो ये कोई institution है या जो भी company है उनके पास 18.68% का stake था जो की आगे नहीं दिख रहा तो ये जो 18.68 का stake है अगर DIA में चेक करेंगे तो ये हमको मालुम चलता है कि यहां पे और यहां पे यह आड हुआ है तो दोनों ही SDFC के अल शायद ये जितने भी institutions वगरा और individuals जो हैं चोटे मोटी companies वाले इनके stakes शायद DIA में दिखने शुरू हो जाएं कुछ time के बाद I'm not sure about it अगर आपको पता है तो आप comment section में लिखके बता सकते हो अगर आपने कहीं पे इसकी case study पढ़ी है या देखी है लेकिन एक चीज जो मैं देखके आपको बता सकता हूँ positive है वो ये कि public की holding पहले जादा थी फिर कम हुई और अभी अलगबग 3% कुछ बड़ी है लेकिन overall देखें तो कम हुई है तो जैसे ये negative है वैसे ही ये positive है FII को देखेंगे तो ये भी बढ़ता हुआ दिख रहा है तो ये भी positive है DIA को देखे देखेंगे तो सबसे जादा Indian companies Indian companies के जो shares होते हैं उसमें अगर DIA ये अपना stake बढ़ाता जाए ना तो ये सबसे बड़ी positive चीज होती है तो इसमें एक negative और जादा positive तीन positives हो गए तो हम लोग भी positive side में ही रहते हैं अब बहुत बड़ी company भी नहीं है और अगर इस तरह के stock मे आप investment करना चाहते थे हमेशा से तो इसके बारे में आप सोच सकते हो अब देखिए जब से ये company आई है उस time से अगर इसका chart देखेंगे तो बहुत अच्छा तो नहीं लेकिन अच्छा दिखाई दे रहा है खराब कुछ इसमें दिखाई नहीं दे रहा है यहां तक बहुत चीज़ यह है कि इसका जो median है उसके पास ही इसका PE चल रहा है तो अगर इसके profits बढ़ते हैं EPS बढ़ते हैं तो उस time में अगर median आपको PE के नीचे मिलता है तो इसमें entry की जा सकती है अभी फिलाल मैं इतना जादा नहीं सोच रहा क्योंकि मैं इसमें बहुत जादा investment करने व 450 के नीचे यह किसी भी reason से जाता है तो मैं इसके बारे में सोचूंगा जरूर मेरा जो GTTA है वो around 440-445 के आसपास में move होते रहता है तो जब भी मैं इसमें बाइंग करूंगा मैं आपको बता दूगा हो सकता है इस महीने लेवल ना आए अगले महीने कुछ और लेवल आज होंगे तो आप कमेंट में जरूर लिखके बताना कि शायद यह स्टॉक हमारे बाइंग लेवल में हो सकते हैं तो हम लोग उसे आगे आने वाले वीडियो में discuss कर लेंगे मिलते हैं अगले वीडियो में